Hello everyone, a very good afternoon, welcome to Adda247. Guys, adda247 में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। मैं संदीप। आज हम लोग देखने वाले हैं agronomy का जो weed management का पोर्शन है। ओके, जनरली स्टूडेंट को स्टूडेंट्स को इस टॉपिक में भी थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है क्योंकि इतने सारे वीड्स होते हैं, उतने, उनके इतने सारे साइंटिफिक नेम्स होते हैं कि यहाँ पे प्रॉब्लम हो जाता है। ओके, कोई बात नहीं गाइस, यहाँ पर हम लोग कोशिश करेंगे कि जितने भी weed management के दो से तीन क्लासेस में कोशिश करेंगे पूरे के पूरे पोर्शंस को कंप्लीट करने के लिए, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज का जो weed management का आ, हमारा पोर्शन है। आज हम लोग वीड्स का इंट्रोडक्शन देखेंगे और थोड़ा सा क्लासिफिकेशन ऑफ वीड्स को देख के उसके उनके बारे में समझेंगे। कल के क्लास में हम लोग स्पेसिफिक क्रॉप के वीड्स के बारे में पढ़ेंगे कि कौन-कौन से क्रॉप में जनरली कौन से वीड्स आते हैं। अब आपका एक दिमाग में क्वेश्चन चल रहा होगा कि जनरली किस टाइप के क्वेश्चंस वीड से पूछे जाते हैं, right. Very good evening Arushi, welcome to the session. Weeds में किस तरह के जनरल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं? तो गाइज अगर मैं वीड्स के क्वेश्चंस के बारे में बात करूं तो यहाँ पे जो आपके जो आपको क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वीड्स में वो कुछ इस तरह के होते हैं कि इस क्रॉप का जो कॉमन वीड है उसका नाम क्या है, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चंस होते हैं ना ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होते हैं, बहुत ईजी होते हैं। बट the thing is कि इतने सारे वीड्स होते हैं कि स्टूडेंट्स यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इस तरह से कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, ओके। एंड uh, हमारा जो भी uh, जो भी क्रॉप के वीड्स वगैरह हैं वो सब भी हम लोग इस प्रॉपरली कंटिन्यू कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो आइए फिर uh, लेट नहीं करते हैं और फटाफट से स्टार्ट करते हैं आज का class. Okay okay so guys पहला स्लाइड आप लोग देख पा रहे हो, यहाँ पे वीड्स का डेफिनेशन है, ओके, कि वीड का जो डेफिनेशन है वो क्या है, ओके, एंड जनरली वीड होता क्या है, ओके। आप आप जब भी फील्ड में जाते हो तो वहाँ पे वीड uh, किस तरह का दिखता है, ठीक है। ये दोनों आपको यहाँ पे uh, जो आपका इंट्रोडक्शन इंट्रोडक्टरी पार्ट है, ठीक है। तो आइए पढ़ते हैं क्या है। जो वीड्स होते हैं, वीड्स आर अनवांटेड और अनडिजायरेबल प्लांट्स, ठीक है, जरूरत नहीं होती है, इस तरह के प्लांट्स होते हैं ये। Very good evening Bhumika, welcome to the session. Weeds are unwanted और undesirable plants that compete with crops for water, nutrients, light and space, ठीक है। वाटर के लिए कंपीट करते हैं, सॉइल न्यूट्रिएंट्स बहुत ज्यादा एब्जॉर्ब करते हैं, क्रॉप को न्यूट्रिएंट्स मिलता नहीं है। साथ ही साथ लाइट और स्पेस को भी, या लाइट और स्पेस के लिए भी कंपीट करते हैं। लाइट और स्पेस के लिए कैसे कंपीट करते हैं, देखो बहुत बहुत सिंपल सा यहाँ पे आपका एक पिक्चर है वहाँ पर मैं दिखाता हूँ। देखो यहाँ पर जनरली क्या है ना, घर के बगल में है तो यहाँ पर कोई क्रॉप नहीं है, यहाँ पे आपको लगभग लगभग सारे के सारे यहाँ पे वीड्स ही दिखेंगे, ठीक है। ये कोई खेती वाला एरिया नहीं है, ये रादर घर के बगल वाला एरिया है जहाँ पे दुनिया भर के घास वगैरह उग जाते हैं। एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, कुछ बड़े प्लांट्स हैं कुछ छोटे प्लांट्स हैं, ठीक है। हम लोग सिंपल कंपटीशन का एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। अच्छा, जब ये बड़े प्लांट के जो लीव्स हैं वो जब बढ़ते हैं तो इनके अंदर ना शेड या छांव क्रिएट होता है, जिसके वजह से जो छोटे छोटे प्लांट्स इसके नीचे हैं उनको लाइट वगैरह नहीं मिलता है। Very good evening Rimjhim and Anuradha, welcome to the session. तो इनके नीचे क्या होता है, इनको लाइट नहीं मिलता है, प्लस ये बहुत ज़्यादा एक्सपैंड होते हैं, बहुत ज़्यादा इनके ब्रांचेस स्प्रेड होते हैं, जिसकी वजह से इनको स्पेस की कमी होती है, ठीक है। और साथ ही साथ जो न्यूट्रिएंट्स होता है वो उनमें ये compete करते हैं। वीड्स जनरली क्या करते हैं ना, ज़्यादा वाटर और ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करते हैं और क्रॉप को जितना वाटर और न्यूट्रिएंट की ज़रूरत होती है वो नहीं मिल पाता है, ठीक है। So and CO two also and thus reduce the crop yields. तो फाइनली जब कंपटीशन होगा, हमें पता है क्या होगा, जब कंपटीशन होगा तो क्रॉप का जो यील्ड है वो ऑटोमेटिकली यहां पर क्या होगा, रिड्यूस हो जाएगा। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। Weeds are the plants which grow where there are not where they are not wanted, ठीक है। जो आपके वीड्स है वो जनरली ऐसे प्लांट्स होते हैं, ऐसे जगह पे उगते हैं जहां पे उनकी जरूरत नहीं है, तभी उनको वीड्स कहते हैं। Okay, next, weeds can also be referred to as plants out of place. Okay, तो वीड्स क्या है यहाँ पे, जनरली जो आपके प्लांट्स होते हैं जो नहीं ग्रो होने चाहिए उस जगह पे ग्रो होते हैं, ठीक है। एक छोटा सा एग्जांपल हम लोग देखते हैं। ओके, ये आपका यहाँ पे एक प्लांट है, ओके, प्लांट के रोज है और आप देख पा रहे हो ये जो यहाँ पे वीड्स, ओके, आप देख पा रहे होगे, जस्ट अ मिनट, हाँ, तो आप देख पा रहे होगे यहाँ पर क्या है, ये आपके वीड्स ग्रो हो रहे हैं, ठीक है। तो या इसका मतलब प्लांट के बीच में इन ये जो प्लांट्स यहाँ पे ग्रो हो रहे हैं इनकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी ये ग्रो हो रहे हैं। और आप इनको, सबसे बड़ी बात यह है कि आप इनको रोक भी नहीं पाते हो, क्योंकि इनको रो, रो, रोकने के लिए भी आपको प्रॉपर तरीका जैसे मैकेनिकल या फिर केमिकल वीडिंग अप्लाई करना चाहिए। एनिमल हस्बेंड्री की क्लास नहीं लगी आज सर। करण पुष्कर सर अभी है नहीं दो दिन के लिए, आज और कल। तो एनिमल हस्बेंड्री और जो हॉर्टिकल्चर की क्लास है वो आज और कल दो दिन नहीं होगी, वो मंडे से होने वाली है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं गाइस। ओके, अच्छा अच्छा मुझे आप लोग बता सकते हो कौन सा ऐसा वीड है जो हिंदू कल्चर में पूजा के लिए यूज किया जाता है? कौन सा ऐसा वीड है जो हिंदू कल्चर में पूजा के लिए यूज किया जाता है? एनीवन, कोई बता सकता है मुझे कौन सा ऐसा एक वीड का नाम बताओ जो हिंदू कल्चर में पूजा के लिए यूज किया जाता है? एनीवन?
एनीवन गाइस, आइडिया है किसी को कौन सा वीड है जो हिंदू कल्चर में कहीं कहीं पे पूजा करने के लिए यूज किया जाता है? पैडी एक वीड है रिमझिम, रिमझिम मैं वीड के बारे में बात कर रहा हूं। पैडी एक वीड है, पैडी एक क्रॉप है। पैडी क्रॉप को आप, हम, पैडी क्रॉप से हमें राइस मिलता है जिसको हम कंज्यूम करते हैं। दूब, आरुषि वेरी गुड, फैलरिस माइनर नहीं, दूब, दूब यूज किया जाता है। दूब का साइंटिफिक नेम क्या है? साइनोडॉन डैक्टिलॉन, साइनोडॉन डैक्टिलॉन, ठीक है, क्लियर, ओके, याद रहेगा सब लोगों को। हिंदू कल्चर में पूजा पाठ के लिए दूब यूज किया जाता है जिसका साइंटिफिक नेम है साइनोडॉन डैक्टिलॉन। धान, मैं बार बार बताता हूँ, धान लक्ष्मी जी के पास पूजा होता है, धान और गेहूं, लेकिन धान एक वीड नहीं है। मैं वीड के बारे में बोल रहा हूं, अनवांटेड प्लांट, जिस जिस पौधे की हमें जरूरत नहीं है, ठीक है। चलो वेरी गुड मधु, दूब ग्रास। आगे बढ़ते हैं। तो गाइस क्लासिफिकेशन ऑफ वीड्स, ठीक है, ये आज हम लोग देखने वाले हैं कि यार वीड्स का जो क्लासिफिकेशन है वो किस तरह से किया गया है। देखो यहाँ पे टोटल आपको आठ क्लासिफिकेशन मिलेंगे, ओके। सो पहला क्लासिफिकेशन है यहाँ पे बेस्ड ऑन मॉर्फोलॉजी, मतलब उसका फिजिकल अपीयरेंस कैसा है, कैसा दिखता है, ठीक है। बेस्ड ऑन लाइफ साइकिल, मतलब कितने टाइम में अपना जो लाइफ साइकिल है वो पूरा करता है, okay. Based on habitat, habitat मतलब कहाँ पाया जाता है। बेस्ड ऑन ओरिजिन, कहाँ से आया है, ठीक है, मतलब आपके लोकल एरिया में, लोकल एरिया में हमेशा से ये वीड है या फिर कोई फॉरेन देश से किसी भी तरह से आ गया है तो वो हो गया। बेस्ड ऑन एसोसिएशन, मतलब क्रॉप प्लांट्स के साथ किस तरह से ये एसोसिएटेड है। Based on nature of stem, based on soil type, कैसे सॉइल टाइप पे ग्रो होता है, और एक आता है आपका स्पेशल क्लासिफिकेशन, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्लासिफिकेशन है किसके, वीड्स के। तो अगर हम आगे बढ़ें और देखें, जो हमारा पहला क्लासिफिकेशन है, क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन मॉर्फोलॉजी या फिर कॉटिलेडन कैरेक्टर्स, ओके, मॉर्फोलॉजी या फिर कॉटिलेडन कैरेक्टर्स, कैसे क्लासिफाई करेंगे हम इनको, आइए बात करते हैं। So weeds are generally divided into three groups, okay. जो आपका वीड है वो जनरली तीन ग्रुप में डिवाइड किया गया है। क्या है ये, ठीक है, मैं आपको बता देता हूं। आपका है ग्रासेस, सेजेस और आपके ब्रॉड लीव्ड वीड्स, ठीक है। तीन तरह के वीड्स हैं जिनको आप क्लासिफाई किए हो किसके बेसिस पे, मॉर्फोलॉजी के बेसिस पे, ठीक है, कैसा दिखता है। तो गाइस जब मैं मॉर्फोलॉजी के बारे में बात करता हूं, आप देख सकते हो ये आपका यहाँ पे साइनोडॉन डैक्टिलॉन है, ठीक है, ये कुछ इस तरह का दिखता है। ये एक ग्रास क्रॉप है, सॉरी ग्रास वीड है, ठीक है। क्या है ये, ग्रास वीड है। अच्छा, मुझे कुछ ग्रास क्रॉप का एग्जाम्पल दे सकते हो? ग्रास क्रॉप, Grass crop examples please. Grass crops के एग्जाम्पल दो गाइस, क्या होगा ग्रास क्रॉप्स के एग्जाम्पल्स? क्या होगा गाइस ग्रास क्रॉप्स का जो एग्जाम्पल है वो, इनमें कौन कौन से क्रॉप्स आएंगे ग्रास क्रॉप्स में? फटाफट फटाफट गाइस, इतना टाइम लोगे तो कैसे चलेगा? ग्रास क्रॉप्स के एग्जाम्पल दो। क्रॉप, मैंने ग्रास क्रॉप पूछा है करण, बैम्बू आपका एक ग्रास फील्ड क्रॉप नहीं है, ठीक है। Very good Arushi. Rice, wheat, sugar cane, ये सारे के सारे आपके ग्रास फील्ड क्रॉप हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Okay, Poaceae family, very good, ठीक है, बेसिकली आपका जो पोएसी फैमिली है। अच्छा नेक्स्ट देखते हैं सेजेस, ठीक है, सेजेस, साइप्रस रोटुंडस, ठीक है, साइप्रस रोटुंडस पिक्चर यहाँ पे आपको दे रखा है, जो आपका साइप्रस रोटुंडस है आपने देखा भी होगा, आ, बहुत जनरली ये दिखते हैं। अगर बचपन में कोई खेलते खेलते कहीं ऐसे इलाके में चले गए होगे आप जहाँ पे बहुत सारा घास है, तो इसके जो ये ऊपर वाले वाइट वाइट कलर के जो हैं ये पैंट पे पूरे चिपक जाते हैं, ठीक है। सो पैंट हो गया, सॉक्स हो गया आपके जूतों के, ये पूरे उसमें चिपक जाते हैं। ये क्रॉप आप लोगों ने देखा होगा यहाँ पे ऐसे लंबे लंबे ग्रासेस टाइप के ये होते हैं, ठीक है। और कभी कभी तो ये इतने आ, क्या बोलते हैं, अगर आप इनको उखाड़ने जाओगे, अगर बाई चांस हाथ फिसल गया तो हाथ बहुत बार, मैं मेरी बात करूँ तो मेरा हाथ जो है काफ़ी बार इससे कटा भी है, ठीक है। और कपड़ों में पूरा भर जाता है वो, उसके जो क्या बोलते हैं, ये जो फ्लावर टाइप के और पार्ट्स हैं ये पूरे चिपक जाते हैं कपड़े कपड़े में, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं साइप्रस रोटुंडस। और इस टाइप के जो प्लांट्स हैं जो स्टेम थोड़े से लॉन्गर होते हैं, एंगुलर टाइप होते हैं, ठीक है, ये जो प्लांट है, ये जो वीड है, इसको हम कहते हैं सेजेस का टाइप्स, ठीक है, साइप्रस रोटुंडस। तीसरा आता है हमारा ब्रॉड लीव्ड वीड्स। नाम से ही पता चल रहा है जिनके लीव्स काफ़ी ब्रॉड हैं, जैसे कि सिंपल आपका चिनोपोडियम एल्बम, ठीक है, आपका सिंपल जो चिनोपोडियम एल्बम है जो तरह तरह के क्रॉप्स में आपको ये देखने को भी मिलता है, ठीक है। इसके लीव्स थोड़े बड़े बड़े होते हैं यहाँ पे, इसलिए इनको कहा जाता है ब्रॉड लीव्ड वीड्स, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं गाइस और देखते हैं जो दूसरा क्लासिफिकेशन है हमारे पास based on life cycle. Life cycle के ऊपर बेस करके यहाँ पे कौन कौन से क्लासिफिकेशन है, दो टाइप के क्लासिफिकेशन है। एक है आपका टेरेस्ट्रियल वीड्स, ठीक है, दूसरा है आपका एक्वाटिक वीड्स। अगर मैं पहले टेरेस्ट्रियल वीड्स की बात करूं तो गाइज ये जो वीड्स है ना, ये लैंड पे होते हैं, इनको लैंड पे देखने को मिलता है।
जैसे कि यहाँ पर एक एग्जाम्पल मैंने दे, दे रखा है, पैडी या फिर राइस का क्रॉप है, ओके, गांव में इसको चरकाती बोलते हैं, वही है, अच्छा ठीक है। आ, सो ये यहाँ पे एक पैडी है, ओके, और पैडी में, पैडी में आप देख पा रहे हो यहाँ पे आपको इस पैडी के क्रॉप में आपको एकिनोक्लोआ क्रुसगैली मिलेगा, ठीक है। क्या मिलेगा? एकिनोक्लोआ क्रुसगैली। अब ये जो एकिनोक्लोआ क्रुसगैली है ना, ये एक टेरेस्ट्रियल क्रॉप है, साथ ही साथ एकिनोक्लोआ एक मिमिक्री क्रॉप भी है, मिमिक्री वीड भी है, ठीक है। इसी के साथ मुझे आप बताओ कि वीड, आ, वीट में, वीट में कौन सा मिमिक्री वीड पाया जाता है? वीट में कौन सा मिमिक्री वीड पाया जाता है? कुछ चीजें आप भी मुझे बताओ, ऐसे बैठे रहोगे तो कैसे चलेगा, राइट? क्लियर? पेड बैच में तो मजा आता है, पेड बैच में ना इसको हम लोग यूज करते हैं, ऐसे ही क्लास होता है लेकिन हम इसको पेड बैच में यूज़ करते हैं। इससे होता क्या है कि अब स्टूडेंट्स के कैम, जो कैमरा और उनका जो वॉइस होता है वो ऑन रहता है, तो स्टूडेंट आराम से इससे बोलते हैं और हम लोग सुनते भी हैं, मतलब ऐसा नॉर्मल क्लास का फी, नॉर्मल क्लास का एकदम फील आता है, ठीक है। सो अब आप लोग तो बोल नहीं पाओगे तो ऑब्वियसली आप लोग फटाफट कमेंट करो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। सो वीट में आता है आपका मिमिक्री वीड। अब मिमिक्री वीड में very good, very good Karan and Arushi, Phalaris, Phalaris minor, Phalaris minor. अच्छा, फैलरिस माइनर का टेस्ट वेट कितना है, किसी को याद है? फैलरिस माइनर का टेस्ट वेट कितना है? फैलरिस माइनर का टेस्ट वेट कितना है? कैसे सेपरेट कर सकते हैं हम फैलरिस माइनर के सीड को वीट के सीड से, क्योंकि दोनों तो एकदम एक जैसे दिखते हैं, तो हम कैसे सेपरेट कर सकते हैं? वेरी गुड भूमिका। हम कैसे फैलरिस माइनर के सीड्स को वीट के सीड से सेपरेट कर सकते हैं, क्योंकि दोनों बिल्कुल एक जैसे दिखते हैं। आप देख के पता नहीं लगा पाओगे कि ये वीट क्रॉप का सीड है और ये वीड का सीड है, तो हम कैसे सेपरेट करेंगे? सो Bhumika very good, Bhumika and Karan, जो इसका टेस्ट वेट, टेस्ट वेट है वो टू ग्राम्स है। अब मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दो कि हम सेपरेट कैसे करेंगे, हम फैलरिस माइनर के सीड को वीट क्रॉप के सीड में से कैसे सेपरेट करेंगे? एनी आइडिया? पता है कैसे कर, करते हैं? एनीवन? किस तरह से किया जाता है? Come on guys, test weight please, test weight इसका। Check colour from root side. इसका टेस्ट वेट 25, 22 ग्राम है, वीट का 42 ग्राम है। जब आप विनोविंग करोगे ना, विनोविंग पता है ना, जब आप विनोविंग करोगे तो अपने आप इसके जो सीड्स हैं फैलरिस माइनर के ये उड़ जाएंगे, ठीक है, और वीट के सीड नीचे गिर जाएंगे। प्रीटी सिंपल, ठीक है।
क्लियर? चलो अब आगे बढ़ते हैं। ओके, ये हो गया आपका एकिनोक्लोआ क्रुसगैलियन राइस। अब सेकंड अगर मैं बताऊं तो यहाँ पे आता है आपका एक्वाटिक वीड्स, ठीक है। क्या है एक्वाटिक वीड्स? अगर मैं एक्वाटिक वीड्स की बात करूं गाइस, ये तो आप लोगों ने सभी लोगों ने देखा होगा, वाटर हायासिंथ कैसे कहते हैं इसको, इसका जो साइंटिफिक नेम है ये है आइकॉर्निया क्रैसिपस, ठीक है। आइकॉर्निया क्रैसिपस इसका साइंटिफिक नेम है, वाटर हायासिंथ कहते हैं इसको, ठीक है। सो जो इस, ये आप बहुत लोगों ने देखा होगा, देखा होगा इसको, ठीक है। इस तरह के इस कलर के आपके आ, फूल रहते हैं और पूरा का पूरा जो है ये ग्रीन कलर के फ्लोट होते रहते हैं। अभी अगर एक्वाटिक वीड्स की बात करूँ ना, इसमें भी एक्चुअली अलग अलग टाइप के वीड्स हैं। जैसे ये आपका हो गया फ्लोटिंग वीड्स, दूसरा हो गया आपका सबमर्ज्ड वीड्स जो पानी के अंदर रहता है, ठीक है, पानी के अंदर कंप्लीटली डूबा हुआ रहता है, वो आपका सबमर्ज्ड वीड हो गया। ये आपका फ्लोटिंग वीड हो गया, ठीक है। सो इसको हम क्या कहते हैं वाटर हायासिंथ को? फ्लोटिंग वीड, फ्लोटिंग वीड। तो गाइस सभी लोग आप लोग सुबह नौ बजे एग्रीकल्चर करंट अफेयर्स की क्लास अटेंड कर रहे हो? आज से शुरू हुआ है सुबह नौ बजे agri current affairs and schemes, agri current affairs and schemes attend कर रहे हो आप लोग? ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। So classification based on origin. अब हम लोग अपने ओरिजिन पे आते हैं कि ओरिजिन पे कौन कौन से वीड्स को हम कैसे कैसे क्लासिफाई किए हैं। तो गाइज अगर मैं ओरिजिन की बात करूं, यहाँ पे दो टाइप के वीड्स आपको मिलेंगे। एक है आपका इंडिजिनस वीड, दूसरा है आपका एग्जॉटिक वीड्स, ठीक है। इंडिजिनस मतलब जिस जगह में वीड मिला है उसको हम कहते हैं इंडिजिनस वीड्स, और अगर बाहर के कोई जगह से वो वीड आया है तो उसको हम कहते हैं क्या चीज़, एग्जॉटिक या फिर फॉरेन वीड या फिर एलियन वीड्स भी कहते हैं, ठीक है। प्रीटी सिंपल से सिंपल है, क्लियर गाइस? यस, ऑब्जेक्शन ऑब्जेक्शनेबल वीड भी कहते हैं। बेसिकली जब जब भी आप कोई भी क्रॉप को, क्रॉप के वीड को अगर आप सेपरेट ना कर पाओ क्रॉप से, सॉरी अगर के कोई वीड को आप क्रॉप के सीड से सेपरेट ना कर पाओ, जनरली उसको ऑब्जेक्शनेबल वीड भी कहते हैं, ठीक है। फैलेरिस माइनर को मिमिक्री वीड भी कहते हैं, ठीक है। दोनों ही यहाँ पे सही है। प्रणाम एग्रीकल्चर लवर सूरज, ठीक है, welcome to the class. Okay, तो गाइज याद रख लीजिएगा सुबह नौ बजे रोज आपको मिलेगा आज से Monday to Saturday agriculture current affairs and scheme, ठीक है।
आज हम लोगों ने एक स्कीम किया था पीएमएफबीवाई। कल आपके लिए कुछ agriculture के करंट अफेयर्स है जो लास्ट के टू टू थ्री डेज में हुआ है, ठीक है। सो कल हम लोगों को, कल हम लोग ये करने वाले हैं। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। So guys, based on origin की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे ये है एक indigenous weeds. All the native weeds of the country are coming under this group and most of the weeds are indigenous, ठीक है। ये जो वीड्स है ना, ये कंट्री के अंदर ही मिलेंगे या फिर ये आपके लोकल एरियाज में ही मिलेंगे। सर क्या ये क्लास एएफओ, एएफओ के लिए है या नहीं? सूरज, आपको जितने भी क्लास agriculture अड्डा पे मिलते हैं, तीन से चार बजे के क्लास को छोड़ के एक आपको दो से तीन, तीन से चार, चार से पाँच, सॉरी एक, एक से दो, दो से तीन, तीन से चार, तीन घंटे, और शाम को पाँच बजे से लेकर दस बजे तक पाँच घंटे, आठों घंटे एएफओ के लिए आप पढ़ सकते हो, ठीक है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, इंट्रोड्यूस्ड और एग्जोटिक वीड्स और एलियन वीड्स, ठीक है। सो बाहर से इंट्रोड्यूस किए गए हैं, बाहर से लाए गए हैं, या फिर इनको एग्जॉटिक वीड कहा जाता है, या फिर एलियन। एलियन क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये हमारा, जस्ट अ मिनट गाइस, चलिए आगे बढ़ते हैं। पीएमएफबीवाई सर 18 फरवरी 2016 को लॉन्च हुई थी। यस करण, आपने देखा नहीं क्या आज का class? Does this class useful for AFO? Yes Pawan, this class is 100% useful for AFO. लिखा भी है agriculture foundation classes for NABARD, IBPS, AFO, etcetera. Okay, next आगे बढ़ते हैं गाइस। ओके, जो दू, दू, दूसरा चीज यहाँ पे आता है वो आता है क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन एसोसिएशन। अब इसका मतलब क्या है, ठीक है, इसका मतलब क्या है एसोसिएशन का? गाइस आप, आप लोगों से एक और रिक्वेस्ट है कि आपके जितने भी agriculture के ग्रुप्स वगैरह हैं, आपके फ्रेंड्स हैं जो लोग एएफओ या nabard या कोई भी एमएससी एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये क्लासेस को उन तक शेयर कीजिए। अगर हम यहाँ पे आप लोगों के लिए क्लासेस लाने की एफर्ट कर रहे हैं तो प्लीज़ हमें भी सपोर्ट कीजिए और इन क्लासेस को शेयर करके जो क्लास है, ठीक है, इसमें और भी ज़्यादा लोगों को जोड़ने की कोशिश कीजिए, ठीक है। Very good evening Vishwesh, welcome to the session. चलिए, सो इसके बाद आता है क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन एसोसिएशन। अब ये एसोसिएशन है क्या? देखो गाइस, सर आपने 16 फरवरी 2016 को बताया था, अरे तो वो प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया होगा गलती से, ठीक है। मैं वही चीज़ सोच रहा था कि कुछ तो सुबह गड़बड़ हुआ है, ठीक है। मैंने नोट कर रखा था कि कुछ है, लेकिन वो मुझे समझ में नहीं आ रहा था, फिर मैंने देखा भी नहीं, बैक टू बैक क्लास चलता रहा, ठीक है। तो वो जो लॉन्च डेट है वहाँ पर एक गड़बड़ है, वो सिक्सटीन फरवरी हो गया है, वो एटीन ऑफ फरवरी 2016 है। ओके, जस्ट अ मिनट।
चलो आगे बढ़ते हैं। How it responds to other, very good Vikas. तो बेसिकली क्या होता है ना कि कुछ वीड्स, कुछ खरपतवार ऐसे होते हैं जो जनरली आपके नॉर्मल, अ, जो टाइम होता है या कोई क्रॉप होता है उसके हिसाब से होता है, ठीक है, उसके हिसाब से होता है। ओके, सो यहाँ पर क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन एसोसिएशन की अगर मैं बात करूं, when two plants are living together that is called association, ठीक है, जब दो प्लांट साथ में, अ, ग्रो हो रहे हैं उसको एसोसिएशन कहते हैं। अब ये एसोसिएशन कितना एक दूसरे के लिए फ्रूटफुल है, कितना एक दूसरे के लिए फायदेमंद है, वो जानना चाहिए हमें, ठीक है। आ, बैच लेने के लिए बताइए, अब बताऊंगा सूरज, एक बार ये कंप्लीट हो जाए लास्ट में मैं आपको बताऊंगा। एएफओ का भी बैच है, nabard का भी बैच है, सबका बैच है, मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। पहले एक बार इसको हम कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है, पढ़ लेते हैं पहले। सो बेस्ड ऑन एसोसिएशन इसको तीन भाग में विभक्त किया गया है। एक है आपका season bound weeds, crop bound weeds, तीसरा है आपका क्रॉप एसोसिएटेड वीड्स, ठीक है। गाइज अगर मैं सीजन बाउंड वीड्स के बारे में बात करूंगा तो आपको इसको देख के ही समझ में आ गया होगा, नहीं सीजन बाउंड वीड्स क्या है आपको देख के ही यहाँ पे समझ आ गया होगा। जनरली कोई पर्टिकुलर, अ, सीजन के हिसाब से आपके ये वीड्स जो हैं ये ग्रो होते हैं, ठीक है। जनरली कोई सीजन, पर्टिकुलर सीजन पे ये वीड ग्रो होते हैं, ये खरपतवार उसी सीजन में ही ग्रो होते हैं, चाहे वो खरीफ हो, चाहे वो रबी हो या फिर ऐसे हो, ठीक है। सो जनरली होता क्या है, अब खरीफ रबी तो हम <laughs> वीड्स के लिए, खरपतवार के लिए नहीं देखते हैं, हम जनरली कहते हैं कि या तो वो समर एनुअल्स हैं या फिर विंटर एनुअल्स हैं, ठीक है। मतलब विंटर, विंटर एक, एक विंटर से दूसरे विंटर तक ग्रो करते हैं या फिर एक समर से दूसरे समर तक ग्रो करते हैं। जनरली हमारा विंटर वाला सीजन हमारा रबी सीजन है, ठीक है। समर हमारा अप्रैल और मई का महीना है, ओके, ये दोनों है, राइट। तो इन, अ, ये जो सीजन बाउंड वीड्स हैं तो ये आइदर क्या होते हैं, समर और विंटर एनुअल्स। क्लियर है इन वीड्स के बारे में। आगे अगर हम लोग गाइस देखेंगे तो इसके जैसे समर पेरिनियल, ये हो गया हमारा एनुअल्स। अब एनुअल्स के जगह पे एक दो और चीज भी है, समर पेरिनियल्स। पेरिनियल्स क्या है, जहां पे दो साल या एक साल से ज्यादा का क्रॉप होता है, ठीक है। हाँ, विंटर समर जायद, उसके साथ खरीफ भी होता है विकास, बेसिकली हमारे ये अलग अलग सीजन है, ठीक है। तो हम यहाँ पर अगर मैं बोलूँगा इस तो आपका जो समर पेरिनियल्स हैं, समर पेरिनियल्स मतलब एक साल से या दो साल से ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। तो जनरली आपके समर पेरिनियल्स में फॉर एग्जांपल आपका सोरगम हैलिपेंस, सोरगम हेलिपेंस, ठीक है, ये एक वीड आ जाता है आपके समर पेरिनियल्स में। उसी तरह आप अगर देखोगे आपका विंटर पेरिनियल है जिसमें आ जाता है मान लो सिर्सियम एरवेंस, ओके, आपका जो सिर्सियम एरवेंस है वो आ जाता है आपका winter perennial, winter perennial Cirsium arvense, okay. So ये हो गया आपका क्या चीज, सीजन बाउंड। अब दूसरा अगर आप देख सकते हो क्रॉप बाउंड, इसका मतलब क्या है, एक पर्टिकुलर क्रॉप में एक पर्टिकुलर वीड होते हैं, ठीक है। ए, बेसिकली आपने सुना होगा होस्ट क्रॉप, पैरासाइट वीड, ठीक है, वो वाला सुना होगा, ओके। सो ये जो एग्जाम्पल्स हैं, एग्जाम्पल्स हाँ दे रहा हूँ ना, एग्जाम्पल्स भी दे रहा हूँ, ओके। सो ये जो यहाँ पे क्रॉप बाउंड वीड्स हैं, जनरली आपको रूट पैरासाइट मिलेंगे या फिर स्टेम पैरासाइट मिलेंगे। आपने ओरोबेंचे के नाम सुने होंगे, आपने स्ट्रीगा के नाम सुना होगा, ठीक है। तो ये जो है ये तो या रूट पैरासाइट में आएंगे या फिर ये स्टेम पैरासाइट में आएंगे, रूट पैरासाइट और स्टेम पैरासाइट, ठीक है। इसमें भी इसमें भी आपको मिल जाएगा complete root parasite, partial root parasite, complete stem parasite, partial stem parasite, जो कि आप लोगों ने I guess काफ़ी you know BSc अपने जो स्टार्टिंग है weed management तब से आप पढ़ते आ रहे होगे, ठीक है। तो मैं तीनों का ही एग्जाम्पल दे देता हूं guys. Complete root parasite, partial root parasite, complete stem parasite, partial stem parasite. याद रखिएगा क्योंकि ये पहले भी एमसीक्यूज में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। ये जो चारों है ना ये पहले भी एमसीक्यूज में पूछे जा चुके हैं। Very good evening Khirodri, welcome to the session. Okay, so complete root root paradise root paradise की अगर मैं बात करूं, पैराडाइज बोल रहा हूं, पैरासाइट, C L O S C L O S, ठीक है। ये बहुत लोग इस तरह से याद रखते थे, ठीक है, बहुत बहुत लोग इस तरह से याद रखते थे, ओके। या तो इसको लोग सी एल ओ एस याद रखते थे, ओके, आ, कुछ लोग इसको ओ एस सी एल भी कहते थे, ओ एस सी एल भी कहते थे, ठीक है। तो सी एल ओ एस क्या है गाइस पता है? C for Cuscuta, L for Loranthus, O for Orobanche, S for Striga, ठीक है। वेरी गुड विकास, ओके, मुझे कॉलेज के दिन याद आ गए, <laughs> ठीक है। तो सी एल ओ एस में अगर मैं कस्कटा की बात करूं, Cuscuta is a complete stem parasite, Loranthus is a, अरे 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 स्पेलिंग गलत हो गया।
Loranthus is a partial stem parasite, ठीक है। कंप्लीट रूट पैरासाइट में आ जाएगा ओरोबैंचे और आपके पार्शियल रूट पैरासाइट में आ जाएगा स्ट्रिगा, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं ये कौन-कौन से क्रॉप में देखने को मिलते हैं, ओरोबैंचे जनरली टबैको में देखने को मिलता है, स्ट्रिगा आपको सोरगम या बाकी मिलेट्स में, जनरली मिलेट्स में देखने को मिलेगा, ठीक है। ओरोबैंचो टोबैको में देखने को, देखने के लिए मिलेगा, स्ट्रिगा आपको सोरगम या बाकी मिलेट्स में देखने को मिलेगा, ठीक है। कस्कटा आपको ल्यूसन में देखने को मिलेगा, ल्यूसन, ठीक है। कस्कटा आपको क्या कहां देखने को मिलेगा, ल्यूसन में देखने को मिलेगा। वहीं पे लोरांथस आपको जनरली फ्रूट क्रॉप, फ्रूट जितने भी फ्रूट क्रॉप्स है ना उनमें देखने को मिलेंगे। Got it, okay. Sorry sir, आज तीन पीएम के क्लास में नेटवर्क इशू हुआ, सो मैं क्लास अटेंड नहीं कर पाई सर। अभी से तीन पीएम ओपीएससी में क्लास में बस एमसीक्यू होगा क्या? नहीं नहीं, कुछ दिन एमसीक्यू कराऊंगा, फिर वापस से हम लोग दूसरा टॉपिक, दूसरा सब्जेक्ट भी स्टार्ट करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट, तो ये हो गया आपका टोबैको, सोरगम, ल्यूसन और आ, आ, किसमें, फ्रूट में, ठीक है। सो, अच्छा मुझे कह सकते हो कि, कि कौन से इन, इनमें से किसको हम विच, विच वीड कहते हैं? एनीवन? विच वीड किसको कहते हैं? एनीवन गाइस, विच वीड किसको कहते हैं? विच वीड, विच वीड किसका कॉमन नेम है इनमें से, इन चारों में से किसका कॉमन नेम विच वीड है? Come on, come on, answers, answers, answers. Sorghum, sorghum या सोरगम या स्ट्रिगा, स्ट्रिगा को कहते हैं विच वीड, ठीक है, Striga. Clear, okay, very good. किसने आंसर दिया पहले? सूरज। ओरोबेंचे को नहीं कहते हैं, पवन, विकास और खिरोद्री एकदम सही है। स्ट्रिगा को कहते हैं विच वीड। क्लियर, ओके। तो फिर ओरोबेंचे को क्या कहते हैं, किसी को पता है? ओरोबेंचे का कॉमन नेम क्या है, किसी को पता है? यार इसी तरह से क्लास मजेदार बनेगा। क्लास जब तक इंटरेक्टिव नहीं होगा, जब तक आप कुछ बोलोगे नहीं, तब तक क्लास मजेदार कभी नहीं बनने वाला, ठीक है। बता दो ओरोबेंचे का कॉमन नेम किसी को पता है? ओरोबेंचे का कॉमन नेम क्या है? ब्रूम रेप का नाम सुना है? ब्रूम रेप, ये है आपका ओरोबेंचे का कॉमन नेम, ठीक है। उसी तरह आपके पास कसकटा है, कसकटा को जनरली डॉडर कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं, डॉडर कहते हैं, ठीक है। और लोरेंथस को यार ऐसे लोरेंथस ही कहते हैं, कोई खास कॉमन नेम है नहीं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट। अरे नहीं नहीं, नेक्स्ट कहाँ आ गया यार, एक कुछ था ना, कुछ बच गया ना, हाँ, क्रॉप एसोसिएटेड वीड्स, ठीक है। अब यहाँ पे एक्चुअली आते हैं आपके मिमिक्री वीड्स। क्या आते हैं, मिमिक्री वीड्स, ठीक है। क्रॉप एसोसिएटेड वीड्स में आते हैं मिमिक्री वीड्स, ओके। सो ये जो मिमिक्री वीड्स हैं जनरली क्या होता है, जैसे आपका फैलरिस माइनर हो गया। अब फैलरिस माइनर क्या है, आपका वीट का एक मिमिक्री वीड है जहां पर जनरली ये प्लांट पूरा मिक्स हो जाता है, ठीक है। एक आपका एविना फातुआ है, ठीक है, ये एविना फातुआ भी एक मिमिक्री वीड है आपके वीट क्रॉप में, ओके। आपके जो टी क्रॉप्स है ना उनमें Loranthus is a mimicry crop, ठीक है। सो, इसी तरह जितने भी ये मिमिक्री क्रॉप हैं इनको हम कहते हैं फिनोटाइपिक मिमिक्री। क्या कहते हैं, phenotypic mimicry. Mimicry please note it down, लिख लीजिए क्योंकि यहाँ पर अब जगह नहीं बचा है, ठीक है। सो, इनको हम कहते हैं फिनोटाइपिक मिमिक्री। अब ये ना देखने के मतलब ये इक्वल दिखते हैं, ये सेम दिखते हैं, जिसकी वजह से इनको कहा जाता है phenotypic mimicry. Got it, okay, easy है। गेहूं का मामा, हाँ ठीक है, गेहूं का मामा कहा जाता है, ओके। सो इसलिए इनको फिनोटाइपिक मिमिक्री कहा जाता है, ओके। सो ये चीज़ आपको देखना पड़ेगा। अच्छा, मिमिक्री के अलावा भी और चीज़ें हैं। अच्छा, मैंने मैं एक बार देख लेता हूँ, लिखा तो नहीं है मैंने कुछ, हूँ लिखा है, क्रॉप एसोसिएशन के बारे में लिखा है मैंने। देखो, पहला है आपका मिमिक्री, दूसरा है आपका स्पेसिफिक माइक्रो क्लाइमेट। मतलब ये कुछ ऐसे क्रॉप्स है ना, इनको एक स्पेसिफिक माइक्रो क्लाइमेट चाहिए, मतलब एक स्पेसिफिक टाइप का क्लाइमेट चाहिए, उस क्लाइमेट टाइप के बिना, ओके ओके, उस उस वाइल्ड ओट है ना करण, वाइल्ड ओट है, हम लोग ओट ज़्यादा ग्रो नहीं करते हैं, ठीक है, इसीलिए हम वीट के साथ ज़्यादातर कंपेयर करते हैं, ठीक है, हम ओट्स के साथ कंपेयर नहीं करते हैं। Avena fatua itself is wild oat, ठीक है, जो आपका ओट है उसका एक वाइल्ड स्पीसीज है एविना फातुआ, तो ऑब्वियसली ओट्स के साथ तो सिमिलर होगा ही होगा, ठीक है, साथ ही साथ वीट के साथ भी होगा। गॉट it, ठीक है, I guess कोई, मैं लिख देता हूँ एक बार अगर कोई डाउट हो रहा है, ठीक है। सो, एक तो हो गया आपका मिमिक्री, दूसरा हो गया आपका माइक्रो क्लाइमेट, अच्छा तीसरा हो गया आपका ready contamination with the crop, मतलब क्रॉप के साथ इजीली कंटामिनेट हो जाता है। तीनों के एग्जाम्पल आपको बता देता हूं ताकि इजी होगा। आइए पहले मिमिक्री से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो मिमिक्री में पहला आता है हमारा यहाँ पे लेट्स से वीट। वीट में दो क्रॉप हमारे मिमिक करते हैं, एक है आपका एविना फातुआ, दूसरा है फैलरिस माइनर।
ठीक है, इजी है, इजी क्रॉप है, दोनों मिमिक करते हैं। ओके, सो वीड्स में इसमें तो मिमिक किया, अब दूसरा ओट में, ओट में भी यहाँ पे अवीना फातुआ मिमिक करता है, ठीक है। लोरेंथस आपके टी गार्डन्स, ऊपर लोरेंथस का कैरेक्टरिस्टिक्स ऊपर फ्रूट क्रॉप में अलग था, यहाँ टी गार्डन्स में अलग है। टी गार्डन्स में ये मिमिक्री करता है और यहाँ पे ऊपर जो था Loranthus is a parasite, parasite weed, ठीक है, याद रहेगा। ओके देन गाइस ये जो मिमिक्री है इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम जनरली कहते हैं फिनोटाइपिक मिमिक्री। क्यों कहते हैं इसको फिनोटाइपिक मिमिक्री? क्योंकि इनका जो लुक होता है, इनका जो मॉर्फोलॉजी होता है, इनका इनको जब आप देखते हो ना, ये कंप्लीटली सेम दिखते हैं किसके साथ, मेन क्रॉप के साथ, इसलिए इसको फिनोटाइपिक मिमिक्री कहते हैं। ये मिमिक्री के बारे में हो गया। थोड़ा सा माइक्रो क्लाइमेट के बारे में जान लेते हैं। ये माइक्रो क्लाइमेट वाला चीज़ है क्या, कुछ लोगों को माइक्रो क्लाइमेट के बारे में थोड़ा सा पता नहीं होगा। देखो, जब मैं माइक्रो क्लाइमेट की बात करता हूँ ना, कुछ ऐसे चाहे क्रॉप्स हो चाहे वीड हो, डजेंट मैटर, ठीक है, दोनों में से कोई भी हो, क्रॉप या वीड, ठीक है, दोनों को एक सर्टन तरीके का क्लाइमेट चाहिए। क्या चाहिए? सर्टन तरीके का क्लाइमेट चाहिए। जैसे कि चाहे धूप वाला क्लाइमेट हो, चाहे छांव वाला क्लाइमेट हो, हमने पढ़ा है ना हेलोफाइट, हाइड्रोफाइट्स, कियोफाइट्स, ठीक है, लिथोफाइट्स, ये सब पढ़ा है ना। रॉक के नीचे कोई रहता है, कोई छांव में रहता है, कोई पानी में रहता है, कोई सॉल्टी एरियाज में रहना पसंद करता है, ठीक है। सो ये जितने भी क्रॉप है ना, इनके लिए एक प्रॉपर माइक्रो क्लाइमेट चाहिए। अलग अलग क्रॉप में लोरांथस का कैरेक्टरिस्टिक्स डिफर करता है, नहीं खिरोद्री, डिफर नहीं करता है, ठीक है। जो आपका फ्रूट क्रॉप है वहां पर वो एक पैरासाइट है, यहां पर भी एक पैरासाइट वीड है, लेकिन यहां पर टी गार्डन्स में ये मिमिक करता है, ये टी क्रॉप के जैसा दिखता है, ठीक है, इसलिए इसको यहां पे मिमिक्री वीड में, टी गार्डन्स में, टी के क्रॉप में इसको as a mimicry weed treat किया जाता है, ठीक है। चलो सो uh, आगे बढ़ते हैं, माइक्रो क्लाइमेट की बात करते हैं। तो गाइस जो आपका माइक्रो क्लाइमेट है वो बेसिकली एक पर्टिकुलर क्रॉप के लिए है। माइक्रो क्लाइमेट पूरे बड़े एरिया के बारे में बात हो रहा है, माइक्रो क्लाइमेट छोटे से क्रॉप एरिया के बारे में बात हो रहा है, ठीक है। सो ये जो माइक्रो क्लाइमेट है ना, यहाँ पे क्या होता है, जैसे कुछ आपके फॉर एग्जाम्पल कुछ क्रॉप्स है आपके, लेट मी टेल यू, जैसे आपको पता होगा चिकोरी, ठीक है। अब चिकोरी को ना शेडी एरिया पसंद है, शेडी एरिया पसंद है, मतलब छांव वाले इलाके चिकोरी चिकोरी के चिकोरी के लिए सबसे बेस्ट होता है, ठीक है। चिकोरी जो क्रॉप है जिसको चिकोरियम इंटिबस कहते हैं, ठीक है, ये ढूंढता है कि कहां पर इसको छांव वाला इलाका मिल जाएगा और ये फटाफट ग्रो हो जाएगा, ठीक है। देख के अलग नहीं कर पाते पाते जब तक फ्लावर या रिप्रोडक्टिव स्टेज ना दिखे। वेरी गुड विकास, हमेशा याद रखना मिमिक्री क्रॉप्स को जानने का एक और तरीका है उनका रिप्रोडक्टिव स्टेज। फ्लावर के कलर सेम नहीं होते हैं, फ्लावर के टाइप सेम नहीं होते हैं, ठीक है। टाइप मतलब टाइप फ्लावर का जो कैटेगरी है वो सेम होता है, ठीक है। बेसिकली कलर सेम नहीं होता है, या फिर कुछ ना कुछ जो डिफरेंशिएटिव डिफरेंशिएशन कैरेक्टर होते हैं उनको देख के भी पता चल जाता है, ठीक है। चलो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। चिकोरी, सो चिकोरी में चिकोरी एक शेडी एरिया में इजीली ग्रो हो सकता है, याद हुआ? ओके। दूसरा बात, ओके, दूसरा अगर हम लोग देखेंगे फॉर एग्जाम्पल इसका क्रॉप के साथ क्या रिलेशन है, शेडी एरिया कहाँ पे मिलेगा, कौन से क्रॉप में बता सकते हो? शेडी एरिया कौन से क्रॉप में जनरली मिलेगा? एनीवन गाइस, शेडी एरिया कौन से क्रॉप में जनरली मिलेगा, बता दो फटाफट यार। एनीवन? आज क्लासिफिकेशन कंप्लीट करना है। शेडी एरिया का क्या मतलब है, कौन से क्रॉप में मिलेगा? यार जितने भी हाइट वाले क्रॉप है आपके, मैं मैं फील्ड क्रॉप के बारे में पूछ रहा हूँ। सोरगम हो गया, बरसीम हो गया, ल्यूसन हो गया, ठीक है, क्लियर। ये सारे क्रॉप्स में ना आपको शेड मिलेगा जिसके नीचे बहुत सारे ट्री क्रॉप्स हाइट वाले हो गए, मैं फील्ड क्रॉप्स के बारे में पूछ रहा हूँ, ठीक है, तो आपको मिल जाएंगे। क्लियर है? अब ये माइक्रो क्लाइमेट समझ में आ गया। अब आए रेडी कंटेमिनेशन, ये क्या है भाई, ये नया चीज़ क्या है, ये रेडी कंटेमिनेशन। देखो ऐसे कुछ क्रॉप्स होते हैं ना जो जनरली आपके मेन क्रॉप को कंटेमिनेट कर देते हैं और आपको पता भी नहीं चलता है, ठीक है। जनरली ये होते कौन, ये होते हैं आपके वाइल्ड क्रॉप्स, ठीक है, आपके वाइल्ड स्पीसीज होते हैं। जैसे कि आप मान लो ऑनियन और गार्लिक में आपके वाइल्ड स्पीसीज होते हैं, ओट्स में वाइल्ड स्पीसीज होता है, फैलरिस माइनर व्हीट में होता है, ठीक है। ये सब आपके क्रॉप को कंटेमिनेट कर देते हैं अपने सीड से, ठीक है, याद रखिएगा, इसी को हम कहते हैं ready contamination of the crop. Clear, wild species, ठीक है। Next, okay, next I guess और एक और एक दो रह गया है, फटाफट देख लेते हैं, ठीक है। जिसमें से अगर मैं बताऊं, ठीक है, तो एक आ, जैसे आपका क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन स्टेम क्या है, बेस्ड ऑन, लास्ट के दो या तीन बचे हैं, फटाफट देख लेते हैं। बेस्ड ऑन स्टेम, गाइस अगर स्टेम की बात करूं तो क्या है ये यार, बेस्ड ऑन स्टेम क्या है, स्टेम का क्या रोल है, हम लोगों ने पढ़ा है, ठीक है। अगर स्टेम उडी है, ठीक है, स्टेम अगर उडी है, स्टेम अगर सेमी उडी है, स्टेम अगर हर्बेशियस है, एक मैंगो ट्री का जो स्टेम है, जो उसका बार्क है, वो पैडी के स्टेम से डिफरेंट है, बिकॉज पैडी का जो स्टेम है वो हर्बेशियस है, ठीक है, तोड़ोगे टूट जाएगा। मैंगो का स्टेम या बार्क हर्बेशियस नहीं है, वो एक उडी स्टेम है, ठीक है। सो बेसिकली ओके, सो बेसिकली यहाँ पे बेस्ड ऑन स्टेम है। प्लांटेशन क्रॉप के बारे में आ, आपके आ, करा देंगे आ, क्या बोलते हैं पुष्कर सर, डोंट वरी, ठीक है। सबके अलग अलग सब्जेक्ट है, पुष्कर सर के आ, पुष्कर सर जब हॉर्टिकल्चर में वीड्स के बारे में बताएंगे तो बता देंगे, ठीक है। So based on stem. So guys अगर मैं बेस्ड ऑन स्टेम के बारे में पूछूं तो यहाँ पे तीन आ जाते हैं, एक आपका वुडी स्टेम, सेमी वुडी, एक सेकेंड, तीसरा आपका हर्बेशियस। क्या हो गया, ये साउंड क्यों कर रहा है? <laughs> अच्छा अच्छा ऊपर से आ रहा है, मैंने सोचा यार क्या हो गया अपने क्लास में से साउंड कहाँ से आ गया, ठीक है। आप लोगों को ऑब्वियसली सुनाई नहीं दे रहा होगा, ठीक है। Woody stem, semi woody stem और आपका हर्बेशियस स्टेम, ठीक है। वुडी का अगर मैं आपको एग्जाम्पल दूं तो बहुत ही कॉमन सा एग्जाम्पल है लैंटाना कैमरा, सुना भी होगा आप लोगों ने, लैंटाना कैमरा। सेमी वुडी की बात करता हूं, सेमी वुडी में आपको जैसे कि आ जाता है क्रोटन स्पैसिफ्लोरस, ठीक है, इस तरह के जो क्रॉप क्रॉप हो गए, क्रोटन स्पार्सिफ्लोरस, ठीक है। हर्बेशियस में आपके वीड्स में आ गए चिनोपोडियम एल्बम ले लो, चिनोपोडियम एल्बम अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने देखा था, राइट, ओके। हाँ, जिजाफस स्पीसीज भी आएगा आपका उडी में, ठीक है। जिजीफस स्पीसीज में एग्जाम्पल ले लो जिजीफस रोटुंडिफोलिया, ठीक है, जिजीफस जिजीफस रोटुंडिफोलिया, इसका एग्जाम्पल ले लो। अच्छा, जिजीफस रोटुंडिफोलिया है क्या? जिजीफस जुजुबे सुना होगा, बेर का साइंटिफिक नेम। जिजीफस रोटुंडिफोलिया आपका वाइल्ड प्लम का साइंटिफिक नेम। प्लम खाते हैं, पर्पल पर्पल कलर के फ्रूट आते हैं प्लम भैया, ओके। सो बेसिकली प्लम का जो साइंटिफिक नेम है again that is Ziziphus rotundifolia, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये समझ में आया based on stem? I don't think कि आपको इसमें कुछ समझ में नहीं आने वाला कुछ चीज तो होगा नहीं, ठीक है, क्लियर। अब देख लेते हैं गाइस बचा क्या हमारा, मेरे ध्यान से निकल गया भाई क्या क्या पढ़े थे हम लोग क्लासिफिकेशन में, इतने सारे हो गए। सॉइल टाइप और क्लासिफिकेशन, गाइस सॉइल टाइप क्या क्या सॉइल टाइप क्लासिफिकेशन, अच्छा स्पेशल क्लासिफिकेशन। पहले सॉइल टाइप देख लेते हैं। अगर सॉइल टाइप की बात करूं तो क्या है, सिंपल पीएच, ठीक है, पीएच। यहां पे सॉइल के टाइप की जब हम लोग बात करते हैं ना, ओके, आ, मैं आईआरआई में पढ़ा था सर लगभग सभी क्लास यूट्यूब पर।
हम्म, समझा नहीं सूरज, आईआरआई में पढ़ा था सर लगभग सभी क्लास। अच्छा, आईआरआई टेक्नीशियन की बात कर रहे हैं, आईआरआई टेक्नीशियन की बात कर रहे होंगे, राइट? ठीक है, तो हम लोग पढ़ लेते हैं। हमारा जो नेक्स्ट है वो क्या है? ओके, आपका सॉइल पीएच। सो गाइस पीएच में आपका तीन चीज है, एसिडिक, न्यूट्रल, बेसिक, राइट? यही तीन तो है आपका, एसिडिक, न्यूट्री, न्यूट्रल और बेसिक। जब आप वीड को इसके साथ क्लासिफाई करोगे ना, इसका नाम में हल्का सा चेंज आ जाता है, जैसे कि जैसे कि एसिडोफाइल मतलब जो एसिड से प्यार करता है, न्यूट्रल न्यूट्रोफाइल, ठीक है, न्यूट्रल हो गया। और फिर आपका बचता है आ, आ, क्या बोलते हैं, बेसिक, बेसिक हो जाता है आपका बेसोफाइल। मतलब ये ऐसे वीड्स हैं जिनको एसिडिक कंडीशन या फिर न्यूट्रल कंडीशन या फिर बेसिक बेसिक कंडीशन में ग्रो होना पसंद है। ओके, अच्छा, डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए पढ़े थे, ओके ठीक है। अब एसिडोफाइल, एसिडोफाइल मतलब आपका जो ऐसे सॉइल है वो एसिडिक होगा, ठीक है। न्यूट्रोफाइल न्यूट्रल होगा, बेसिक मतलब बेसिक होगा, ठीक है। अब अगर जैसे मैं एग्जांपल्स आपको दूं तो बेसोफाइल के लिए फॉर एग्जांपल आप देखो अगेन बेसोफाइल, बेसोफाइल में ना आपको दो चीज़ और आ जाते हैं, ठीक है, सैलाइन और अल्कलाइन, सैलाइन और अल्कलाइन, ठीक है। तो यहां से स्टार्ट करते हैं गाइस। अगर मैं आपको सैलाइन, सैलाइन क्रॉप्स का अगर मैं आपको एग्जांपल देता हूं तो बहुत ही सिंपल एग्जांपल आप लोग याद रख सकते हो यहाँ पे। ओके, फॉर एग्जांपल आपका सैल्सोला स्पीसीज, ठीक है, जितने भी सैल्सोला स्पीसीज हैं वो आपके आ, क्या बोलते हैं सैलाइन स्पीसीज, सैलाइन क्रॉप में, सैलाइन सॉइल में ग्रो करना पसंद करते हैं। अब आप बोलोगे याद कैसे रखेंगे, देखो हजारों वीड्स हैं, आप थोड़ा सा ना रिलेट करके याद रखना, सैलाइन सैल्सोला, ठीक है, सैलाइन सैल्सोला, हाँ फिलिक मतलब लवर होता है, ठीक है, सैलाइक सैल्सोला। उसी तरह आपके पास है गाइस अल्कलाइन। अब अगर मैं अल्कलाइन की बात करूं, you have let's say Sporobolus deander, वरना अल्कलाइन में थोड़ा सा इजी क्या हो सकता है, hmm, ये वाला याद रखो, ये थोड़ा सा इजी रहेगा, क्रेसा इरेक्टा, क्रेसा इरेक्टा, ठीक है, ये आपको अल्कलाइन में थोड़ा सा इजी रहेगा। देन आते हैं हम लोग न्यूट्रल में, ठीक है गाइस, न्यूट्रल न्यू, न्यूट्रल की बात करें, ऐसा ही लफा इंडिका।
ठीक है, एसाइलफा इंडिका। अब एसिडिक की बात करते हैं, एसिडिक में कौन से हैं, ठीक है, इसमें भी एक आपको मैं इजी नाम दूंगा याद रखने के लिए, ठीक है, रियूमेक्स एसिटोसेला, ठीक है, एसिड और एसिटोसेला याद रहेगा, रियूमेक्स एसिटोसोला, ठीक है। हिंदी में यार, हिंद मैं करंट अफेयर्स के क्लास तो हिंदी में लेके आ रहा हूँ, ठीक है, इसका अभी तक हिंदी में मेरे पास कंटेंट रेडी हुआ नहीं है, इसलिए मैं लेके आया नहीं लेके आ, आ पा रहा हूँ। करंट अफेयर्स में मैं हिंदी में भी क्लास लाऊंगा, इसमें भी बहुत जल्दी मैं हिंदी में क्लास लाने वाला हूँ। आई गेस मुझे थोड़ा सा टाइम चाहिए, जैसे ही फसाई का एफ एस एस ए आई का एग्जाम कंप्लीट हो जाएगा ना, मुझे थोड़ा सा टाइम मिल जाएगा यहाँ पर इसके, इसके लिए स्पेसिफिक क्लासेस लेके आने के लिए, ठीक है, clear? Okay so guys next हमारा आ जाता है क्या चीज, स्पेसिफिक, ओके, स्पेशल क्लासिफिकेशन। अब स्पेशल क्लासिफिकेशन में जो भी हुआ है आप लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हो, ठीक है, बस ये क्लासिफिकेशन का दूसरा तरीका है। जैसे आप पूछोगे कैसे, ठीक है, आप पूछोगे कैसे, मैं बोलूंगा जैसे पैरासाइट, पैरासाइट वीड पढ़ चुके हैं, सेकंड पॉइजनस वीड, आप लोग पॉइजनस वीड पढ़ चुके हो, पॉइजनस वीड पढ़ चुके हो, नहीं पढ़े हो, कुछ नहीं है पॉइजनस वीड में, बेसिकली कुछ कुछ वीड्स जो है वो पॉइजनस होते हैं, ठीक है, जैसे डटूरा स्पीसीज, ठीक है, डटूरा स्पीसीज उसमें आई गेस डटूरा फस्टुओसा, ठीक है, वो एक आपका पॉइजनस वीड है, ठीक है, ओके, इस तरह के आपके कुछ स्पेशल क्लासिफिकेशंस यहाँ पे होते हैं आपके। Then you have floating weeds, वो सब आप पढ़ चुके हो बेसिकली, जितने भी वीड्स आपने पढ़े हो ना, ठीक है। वहाँ सर फिशरीज की क्लास नहीं लगेगी क्या? यस करण, करण देखो आठ आपके पास पांच फैकल्टीज हैं, ठीक है। अब हम लोग F S S A I जैसे ही खत्म होगा हम लोग भी दोपहर को agriculture class लेना चालू करेंगे, ठीक है। सो आप लोग थोड़ा सा वेट करो, एक एक करके टीचर्स पढ़ाएंगे ना, ठीक है। सो आप, आपके एक टीचर जैसे पुष्कर सर एनिमल हस्बेंड्री पढ़ा रहे हैं, ठीक है, हॉर्टिकल्चर पढ़ा रहे हैं, ठीक है, उसी तरह कोई टीचर आपके जेनेटिक्स पैथोलॉजी पढ़ाएंगे, इस तरह से, ओके ओके। डेटूरा स्पीसीज होगा इनोक्सिया, यार इनोक्सिया हो सकता है, आई I mean mean, ये एक ऐसा जगह है ना जहाँ पे बहुत सारे साइंटिफिक नेम है, हो सकता है ऐसा साइंटिफिक नेम होगा जो मैंने सुना भी नहीं होगा, ठीक है, वो भी हो सकता है, ओके। सो गाइज ये था आज का क्लास वीड के क्लासिफिकेशन के बारे में। आपके पास यहाँ पे दो बैचेस हैं, agriculture field officer and complete foundation batch, ठीक है। आप adda247.com में जाके इसमें एनरोल कर सकते हैं। मैं एक बार आपको दिखा देता हूं कि किस तरह से आप एनरोल कर सकते हैं।
आपको ये खुल नहीं रहा है, चलो मैं बता देता हूँ, adda247.com पे जाना है, वहाँ पे Y two nine one A code लगा के आप 80% डिस्काउंट पे इसको एनरोल कर सकते हो। अगर प्रॉपर प्रोसीजर जानना है, मैं कल सुबह करंट अफेयर्स के क्लास में आपको बता दूंगा, जो कि 9 बजे है, ठीक है। चलो मिलते हैं गाइज नेक्स्ट सेशन में। Till then take care, good bye and please stay safe.